Hello everyone, welcome back to edumathsmentor। तो स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं <coughs> देखो, जैसा कि आपको पता है सभी बच्चे हैं ना बार बार एक ही बात पूछ रहे हैं कि सर मेरी परसेंटेज 89 थी, मेरी परसेंटेज 90 है, मेरी 94 है, मैं महाराष्ट्र से हूँ, मैं हरियाणा से हूँ, मैं यूपी से हूँ, मेरी फिर भी मतलब ऑफर लेटर अभी तक नहीं आया। तो बच्चों मैं आपको बता दूँ, स्टूडेंट्स, बड़े भाई छोटे भाई जो भी हैं, ऑफकोर्स आप लोग सभी छोटे ही हो बिकॉज आपने अभी ट्वेल्थ पास आउट किया, आप फ्रेशर्स हो और हमने मास्टर्स कर ली है। एंड आपको मैं बता दूँ, I am a teacher, mathematics tutor हूँ मैं, ठीक है। तो वैसे ये चैनल मैथमेटिक्स को प्रमोट करता है, लेकिन ये जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ ना इंस्पायर के रिगार्डिंग बच्चों, ये because I am also inspire scholar, ठीक है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि मैंने सारी जो स्टेजेस हैं वो पार कर रखी हैं, मतलब हर स्टेज से मैंने क्रॉस किया है, हर स्टेज को मैं क्रॉस करके आया हूँ, पार करके आया हूँ, हर एक स्टेज को, first second third fourth fifth, पाँचों स्टेज मैंने पार किए हैं, ठीक है। तो मैंने सब कुछ मतलब स्टेप बाय स्टेप किया था और एक बार भी मतलब कुछ गलती नहीं हुई, सब अच्छा अच्छा हुआ, पाँच छः साल की स्कॉलरशिप अच्छे से मिल गई, ठीक है ना। तो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बोला था, अगर हमको पता है पहले से कि यहाँ पे गड्ढा है, मतलब यहाँ पे हम गिर सकते हैं, तो वहाँ से हम नहीं जाएंगे, हम उसे साइड से जाएंगे, ठीक है ना। मतलब हम अपनी प्रिकॉशंस लेके चलेंगे पहले से ही, ताकि हमारे साथ कुछ गलत ना हो। तो मैं आपको उन्हीं गलतियों को अवेयर करूँगा पहले से ही, ताकि आप कुछ गलती ना करो। आप सभी छोटे भाई बहन हैं एंड we और sorry we all are inspire scholars. हम सभी मतलब एक कम्युनिटी है, सभी साथ में हैं, सभी एक दूसरे की हेल्प करना। कमेंट्स में किसी को कुछ पता है तो वो दूसरे को बताना, ठीक है ना। जरूरी नहीं है कमेंट्स का रिप्लाई मैं ही करूं। तो ये वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही है कि मैं कमेंट्स सभी का रिप्लाई नहीं कर सकता, ठीक है ना। सभी बच्चों की मोस्टली यही कमेंट्स आ रहे हैं लास्ट वाली वीडियोज़ पे, सर मेरा ऑफर लेटर नहीं आया, मेरे 89 है, सर मेरे 78 हैं, सर मैं बिहार से हूँ, सर मैं छत्तीसगढ़ से हूँ, ऐसे। और लास्ट वाली वीडियोज़ पे भी मतलब सिर्फ यही कमेंट कि मेरा ऑफर लेटर नहीं है। तो मैंने बच्चों, आपने वीडियो देखी हो तो मैंने वहाँ पे एक बात बोली है, ध्यान से सुनो उसको। मैंने एक बात बोली है कि प्लीज़ जिसका ऑफर लेटर नहीं आया वो वेट कीजिए, ऑफर लेटर एक ही दिन नहीं मिलते। आप ऐसा सोच के मत बैठ जाइए कि बच-, बच्चों का अगर मेरा नहीं आया मैं रहेगा, नो, वो सभी को मेल कर रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है ना। एक ही दिन में सभी को एक साथ नहीं भेज देंगे। और आप अपनी आईडी पर जाइए, कई बच्चों के साथ तो ऐसा हो रहा है, आप जैसे ही अपनी आईडी लॉगिन करते हैं, देखिए मैं आईडी लॉगिन करता हूँ, मेरी, मेरी करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि मैं तो मेरी आईडी लॉगिन करके दिखा सकता हूँ आपको। five four one at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था कि आप अपनी आईडी लॉगिन करके देखिए, वहाँ पे अगर आपको अपना ऑफर लेटर मिलता है तो दी बेस्ट है, क्योंकि बहुत से बच्चों का ऐसा हुआ है कि भाई मेल पे नहीं आ रहा। हमारे साथ भी ऐसा हुआ था, मेरे साथ खुद ऐसा हुआ था कि मेरा मेल पे लेटर नहीं आया था, मैंने अपनी आईडी को लॉगिन किया था और जाके देखा तो आईडी पे आया हुआ था लेटर, ठीक है। तो आप जैसे ही अपनी आईडी खोलेंगे, यहाँ पे स्कॉलरशिप वाले ऑप्शन पे जाना, यहाँ पे फिर टॉप राइट कॉर्नर में जाना। देखो ये जो आपको डाटा दिख रहा है ना, ये मतलब कोई भी इसमें सिक्योरिटी इशू वगैरह नहीं। हाँ मेरा बैंक अकाउंट नंबर है, आप आराम से इसमें पैसे डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सो देखिए मजाक कर रहा था। देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा व्यू ऑफर लेटर, ये सारे ऑप्शंस आपके मिलेंगे आपको, लेकिन इन पे आप वर्क नहीं कर पाएंगे बिकॉज यू आर फ्रेशर्स, आपने स्टार्टिंग की है अभी, ठीक है। तो ऑफर लेटर पे क्लिक करना, यहाँ से आपको अपना ऑफर लेटर डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए मेरा ऑफर लेटर डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन। ये देखिए government of India ministry of science technology, ठीक है ना। ये देखिए मेरा कब आया था, 7/6/2017 को आया था, ठीक है ना। यानी कि मैं 2016 के बैच का स्कॉलर हूँ। आप मेरा ये रजिस्ट्रेशन नंबर भी देख सकते हैं 2016, और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आप देखेंगे तो वो 2020 से शुरू हो रहा होगा, क्योंकि आप 2020 बैच के स्कॉलर हो। जिनका 2019 था उनका 2019 से शुरू हो रहा होगा, जो 2018 बैच के थे उनका 2018 से शुरू हो रहा है। मैं 2016 बैच का स्टूडेंट हूँ, तो मेरे 2016 ट्रिपल जीरो समथिंग आपका ऐसे मिलेगा, बिल्कुल सेम डिट्टो मिलेगा, 2020 ट्रिपल जीरो आगे ये नंबर मिलेगा, ठीक है ना। Dear Kapil Yadav, on the basis of application submitted आप सेलेक्ट हो गए, या आई एम डिलाइटेड, ठीक है ना। तो हमारा ऐसे आया था ऑफर लेटर, यानी कि मैंने अपनी आईडी पे आके देखा था, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, और आपका भी कुछ ऐसा ही ऑफर लेटर आपको मिला होगा, ठीक है। तो आप लोग मतलब जिन बच्चों का भी आया नहीं है ना भाई, वो टेंस्ड मत होइए, टेंशन मत लीजिए, आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं कि आपका नहीं आएगा और सभी का एक ही दिन अपलोड हो जाता है और बाकी बच्चों का आ गया और आप रह गए, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। धीरे धीरे एक महीने तक, डेढ़ महीने तक भी ऑफर लेटर आते रहते हैं, क्योंकि बच्चों ऑफर लेटर का मतलब पता है कि आप प्रोविजनली सेलेक्ट हो गए और आपको आपका बैंक अकाउंट है ना 31 दिसंबर तक अपलोड करना है। तो देखो 31 दिसंबर तक चांसेस आपके पास, तो उस बारे में आप <clears throat> इतना मत सोचिए, ठीक है। <clears throat> 31 दिसंबर तक आपको अपलोड करना होता है अपनी बैंक डिटेल्स को। और अब की बार जो मतलब डाटा आया था उसमें तो और भी एक्सटेंड कर दिया था, दिसंबर वाले को मतलब थोड़ा एक्सटेंड कर दिया। देखिए जो हेडलाइंस चल रही है ना, इनके साथ हमेशा अपडेट में रहना। ये अनाउंसमेंट होती रहती है, ये स्कॉलरशिप के बारे में अनाउंसमेंट है, ये फैकल्टी की, ये फेलोशिप की अनाउंसमेंट है और ये इंटर्नशिप के अनाउंसमेंट है, ठीक है। तो आप, आप तो स्कॉलर्स हैं, तो आप स्कॉलरशिप वाले के मतलब साथ अपडेट में रहना। यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगी, अब स्टार्टिंग से जब शुरू होगा तो मैं आपको दिखाऊंगा वो नोटिफिकेशन क्या है, उसको ध्यान से देखना। मतलब मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि वो जो डेट है ना वो एक्सटेंड कर दी गई थी बैंक अकाउंट डिटेल सबमिट करने की, ठीक है। तो मैं आपसे कह रहा हूँ ये जो ऑफर लेटर है ये आपको सिर्फ बैंक अकाउंट डिटेल सबमिट करने के लिए दिया गया है कि आप प्रोविजनली सेलेक्ट हो गए हैं और अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स को आप सबमिट कर दीजिए। ये देखिए 30 अप्रैल तक था, the S B I bank account details has been extended till 30 April, यानी कि जिन बच्चों का लास्ट ईयर 2020 में जिनका ऑफर लेटर आया था ना बच्चों जून के अंदर, उनको 30 अप्रैल 2021 तक का टाइम मिल गया था बैंक डिटेल सबमिट करने का, पूरा एक साल, ठीक है। तो आप टेंस मत होइए, आपका ऑफर लेटर आ जाएगा एक महीने में, डेढ़ महीने, मतलब आज आ गया किसी का, कल आ गया किसी का, 4 दिन बाद आ गया किसी का, 2 दिन बाद आ गया, तो वेट कीजिए, जस्ट वेट। और प्लीज़ मतलब आप लोगों को कुछ और पूछना है ना तो आप डू कमेंट, अगर फिर भी आपके मन में कोई शंका है, कोई बात है, तो आप कमेंट करके पूछिए। आप मेल कर सकते हैं या फिर आप यूट्यूब पे कमेंट कर दिए डायरेक्ट, वहाँ पे भी आपको रिप्लाई मिलेगा, जितना हो सकेगा रिप्लाई मिलेगा। ये वीडियो बनाने का यही मोटिव था कि थोड़ा सा आपको ऐसे मोटिवेशन दिया जाए, कि इंस्पायर किया जाए आपको थोड़ा सा, कि नहीं आप मतलब ऐसे सोच के मत बैठ जाना कि मेरा ऑफर लेटर नहीं आएगा, बिल्कुल टेंशन लेने की नीड नहीं आपको, ठीक है। आपका ऑफर लेटर आएगा, अभी आपके चांसेस हैं सेलेक्ट होने के कंप्लीट। जब लिस्ट आ जाएगी ना उन बच्चों की लिस्ट आनी है 1 से 2 दिन में, 4 दिन में, 5 दिन में लिस्ट यहाँ पे आपको मिलेगी। लिस्ट आनी है कि जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ, कट ऑफ लिस्ट भी आएगी और अबेयंस लिस्ट भी आएगी, मतलब जो बच्चे सेलेक्ट नहीं हुए उनकी लिस्ट आएगी। अगर उस लिस्ट में आपको अपना नाम दिख जाए ना फिर तो देखो बच्चों कुछ भी नहीं कर सकते, आप टॉप वन परसेंट में नहीं थे फिर, ठीक है ना। तो वो लिस्ट आने तक आप अपना मतलब हौसला मत तोड़िए, आप सेलेक्ट हो सकते हैं। तब तक ये रखिए कि मैं सेलेक्टेड हूँ, I am inspire scholar, ठीक है। और बाकी को भी मतलब ऐसे हौसला दीजिए कि आपका सिलेक्शन होगा। तो बहुत अच्छी बात है, आप चार लाख के हकदार होने वाले हैं, बहुत ही बड़ा अमाउंट है। तो सो अगर आपका कोई भी डाउट हो, इस वीडियो में मैंने आपको बस इतना बताया कि आप मतलब ऐसा मत सोचिए कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मेरा ऑफर लेटर नहीं आया, आएगा, ठीक है ना। थोड़ी सी शांति रखिए। So thank you so much, बने रहिए चैनल के साथ। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Feel free to ask me something, anything, आप कुछ भी पूछ सकते हैं। और वैसे भी मैं आपके मतलब एज ए कोर्स टाइप बिल्कुल पाँच साल तक का मतलब जो भी मैंने किया ना अपने इस स्कॉलरशिप को मतलब आगे प्रोसीड करने में, मैं बिल्कुल वीडियो टू वीडियो हर चीज़ के बारे में अपडेट आपको करता रहूँगा एक वीडियो के जरिए, ठीक है ना, ताकि आपको बिल्कुल पता चल जाए, आप उस गड्ढे में ना गिरें, ठीक है ना, आप उसको क्रॉस करके निकल जाएँ। प्रिकॉशंस आप पहले से ही ले लें, ठीक है ना, तो कोई गलती नहीं होगी, हम बिल्कुल ढंग से चलेंगे एक सिस्टमेटिक वे में, ठीक है। तो हर चीज़ के बारे में आपको एक वीडियो के जरिए में बताता रहूँगा, तो बने रहिए चैनल के साथ और सब्सक्राइब कर दीजिए। आने वाली वीडियोस की आपको अपडेट मिलती रहेगी और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ठीक है। So thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करना और शेयर भी कर देना, ठीक है। जिन बच्चों मतलब जो स्कॉलर्स हैं उन तक तो पहुँचा ही देना, क्योंकि ताकि वो कोई गलती ना करे, ठीक है ना, अपने फ्रेंड्स तक सभी तक पहुँचा देना। So thank you so much.